साथियों, आज का टॉपिक है भारत के प्रमुख त्यौहार, जिसके टॉप 25 क्वेश्चंस आज की इस क्लास में देखेंगे, जो कि आपके सभी परीक्षाओं में पूछे जाएंगे। चाहे आप SSC CHSL, CPO, SSC CGL, MTS, SSC GD, railway, loco pilot, technician, RPF, NTPC, group D या Bihar police, UP police, Rajasthan police, Haryana police, MP police, BSSC, BPSC, UPSC, किसी भी एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हो, सभी एग्जाम से इस टॉपिक से क्वेश्चंस पूछे ही जाते हैं। और मैंने आज इस क्लास में 25 सिलेक्टेड क्वेश्चंस लिया है जो कि आपसे पूछे ही जाते हैं बहुत ज़्यादा बार ये क्वेश्चन। तो आपको कंप्लीट देखना है आज का ये क्लास, क्योंकि सारे ही क्वेश्चंस बहुत ही इंपॉर्टेंट है। नमस्कार साथियों, मेरा नाम है सुभाष राज और स्वागत है आप सभी साथियों का Xmart study 2.0 YouTube channel पर। तो चलिए फिर शुरू करते हैं और देखते हैं क्वेश्चंस। तो आज के क्लास का पहला क्वेश्चन ये है कि किस त्यौहार को रोशनी का त्यौहार के रूप में जाना जाता है और इसे बुराई पर अच्छाई की जीत के त्यौहार के रूप में मनाया जाता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान से देखिएगा। इस क्वेश्चन का करेक्ट आएगा Diwali, option number B correct आएगा दिवाली। यहाँ पर एक चीज और याद रखना, बहुत ज़्यादा पूछा जाता है कि कौन सा त्यौहार है जिसको थारू जनजाति के लोग, थारू है ना, थारू जनजाति के जो लोग होते हैं ना साथियों, थारू जनजाति के लोग वो शोक त्योहार के रूप में मनाते हैं, शोक पर्व के रूप में मनाते हैं। तो याद रखना दीपावली। देखिए थारू जनजाति के लोग जो होते हैं वो दीपावली को शोक पर्व के रूप में यानी दुख का त्योहार के रूप में मनाते हैं, ये भी आपको याद रखना है। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आएगा ऑप्शन नंबर बी दिवाली। अगला है जल्लीकट्टू निम्नलिखित में से किस त्योहार से संबंधित है। सबसे पहले आपको बता दें कि जल्लीकट्टू जो है ना, ये भारत के तमिलनाडु राज्य में मनाया जाता है। आपसे पूछा ये जा रहा है कि किस त्योहार से संबंधित है, तो देखो जल्लीकट्टू तमिलनाडु में कब मनाया जाता है, जिस वक्त तमिलनाडु में पोंगल मनाया जाता है। और तमिलनाडु में पोंगल कब मनाया जाता है, तो जनवरी महीने में, जिस वक्त हमारे उत्तर भारत में मकर संक्रांति मनाया जाता है, उसी वक्त दक्षिण भारत के तमिलनाडु में ये पोंगल मनाया जाता है। और ये जो पोंगल नृत्य है ये साथियों किसका त्यौहार है, तो एक फसल त्यौहार है। और याद रखना ये जो पोंगल त्यौहार है इसमें होता ये है कि देखो फसल, फसल उत्सव पर यह त्यौहार किया जाता है, लेकिन ये पोंगल के अवसर पर ये जो जल्लीकट्टू त्यौहार होता है इसमें देखो साड़ को, साड़ को काबू करना होता है। एक साड़ होता है जिसके दल होते हैं और उस साड़ को पकड़ के उसको अपने बस में करना होता है। जो इस कर लेता है वो जल्लीकट्टू का जो त्यौहार है या जो कंपटीशन है उसको वो जीत लेता है, याद रखना। तो पोंगल तमिलनाडु से संबंधित है और जल्लीकट्टू पोंगल के वक्त मनाया जाता है। आगे देखिएगा, इनमें से किसको ईसाई लोग ईसा मसीह के जन्म के रूप में मनाते हैं? तो भाई इनमें से कौन सा इनमें से कौन सा एक त्यौहार है जिसको ईसाई यानी क्रिसमस लोग ईसा मसीह के जन्म के रूप में मनाते हैं? तो याद रखिएगा क्रिसमस। और क्रिसमस भारत में कब मनाया जाता है? तो 25 दिसंबर को, याद रखना। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए इनमें से कौन सा असम में मनाया जाने वाला फसल उत्सव है जो असमिया नव वर्ष की शुरुआत का प्रतीक है? तो भाई देखिएगा करेक्ट आएगा साथियों option number A Bohag Bihu. याद रखना असम में कुल तीन प्रकार का बिहू मनाया जाता है, ठीक है, और उसमें से एक बिहू आपका ये है बोहाग बिहू, जो कि असम में फसल उत्सव और असमिया नव वर्ष की शुरुआत के रूप में मनाया जाता है। तो करेक्ट आएगा option number A Bohag Bihu. याद रखना असम में एक बहुत ही प्रसिद्ध मेला भी लगता है जिसको बोलते हैं अंबुबाची मेला, ठीक है। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिख समुदाय का कौन सा त्योहार पहले सिख गुरु के जन्म का प्रतीक है? तो भाई सिख समुदाय का कौन सा त्योहार है जो पहले सिख गुरु गुरु नानक देव जी के जन्म का प्रतीक है? तो याद रखना गुरु पर्व, गुरु नानक गुरु पर्व, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए यहां आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे राक्षस राजा महिषासुर पर दिव्य देवी की विजय के रूप में मनाया जाता है? तो साथियों निम्नलिखित में से किसे राक्षस राजा महिषासुर पर दिव्य देवी के विजय के रूप में मनाया जाता है? तो याद रखिएगा दुर्गा पूजा। और ये साथियों प्रत्येक वर्ष कब मनाया जाता है? तो अक्टूबर नवंबर में मनाया जाता है। और हिंदू पंचांग के अनुसार अगर आपसे पूछे तो प्रत्येक वर्ष हिंदू पंचांग के अनुसार दुर्गा पूजा जो है वो आश्विन माह में मनाया जाता है, आश्विन माह में मनाया जाता है, आपको ये भी याद रखना है। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा त्योहार हाथी के सिर वाले हिंदू देवता के जन्म की याद में मनाया जाता है जिन्हें बाधाओं को दूर करने वाला माना जाता है? तो देखिए करेक्ट आएगा option number B Ganesh Chaturthi. Next question है, देखिए इनमें से किसको केरल के फसल उत्सव के रूप में जाना जाता है जो भारत के दक्षिणी भाग में मलयाली लोगों द्वारा मनाया जाता है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, याद रखिएगा करेक्ट आएगा साथियों ऑप्शन नंबर सी ओनम, ठीक है। आगे देखिए अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा भारत का राष्ट्रीय त्योहार है? यहां पर साथियों ध्यान से देखना, भारत के राष्ट्रीय त्योहार के बारे में आपसे पूछा है तो आपकी जानकारी के लिए बता दें कि भारत में केवल तीन ही राष्ट्रीय त्योहार मनाया जाता है। उसमें से एक आपका यहाँ ऑप्शन नंबर ए में दिख रहा है गांधी जयंती, जो कि प्रत्येक वर्ष 2 अक्टूबर को मनाया जाता है। आप बोलोगे सर बाकी के दो राष्ट्रीय त्योहार कौन-कौन से हैं? तो देखिए बाकी के दो जो राष्ट्रीय त्योहार हैं वो आपके साथियों, एक तो हो गया स्वतंत्रता दिवस जो कि प्रत्येक वर्ष 15 अगस्त को मनाया जाता है।
और एक हो गया आपका गणतंत्र दिवस जो कि प्रत्येक वर्ष 26 जनवरी को मनाया जाता है, और एक मैंने आपको बताया गांधी जयंती जो कि प्रत्येक वर्ष 2 अक्टूबर को मनाया जाता है। ये तीन भारत के राष्ट्रीय त्यौहार हैं। तो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट आएगा, गांधी जयंती। इनमें से कौन सा त्यौहार भारत के सभी नागरिकों के द्वारा मनाया जाता है? ऑप्शन में ए, ऑप्शन नंबर ए में है फसल उत्सव, ये तो नहीं होगा। राष्ट्रीय उत्सव आपका करेक्ट आएगा, धार्मिक उत्सव भी नहीं होगा, क्षेत्रीय उत्सव भी नहीं होगा। याद रखना राष्ट्रीय उत्सव मैंने आपको बताया कि तीन प्रकार के हैं, उसमें से एक आपका स्वतंत्रता दिवस है, दूसरा आपका गणतंत्र दिवस है और तीसरा गांधी जयंती है। ये तीन भारत के राष्ट्रीय पर्व हैं जो कि भारत के सभी नागरिकों के द्वारा मनाया जाता है, चाहे वो हिंदू हो, मुस्लिम हो, सिख हो, ईसाई हो, बौद्ध हो, जैन हो या कोई भी धर्म से संबंधित व्यक्ति हो। ठीक है, आगे देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा त्यौहार पश्चिम बंगाल में नहीं मनाया जाता है? तो साथियों देखिए, गंगानगर मेला पश्चिम बंगाल में लगता है, डोल पूर्णिमा ये पश्चिम बंगाल में मनाया जाता है, नौ वर्ष पश्चिम बंगाल में मनाया जाता है। लेकिन ये जो बिसु पर्व है ये पश्चिम बंगाल में नहीं मनाया जाता है, क्योंकि बिसु पर्व जो है ना साथियों, ये मलयालम लोगों के द्वारा मनाया जाता है और ख़ास तौर पे दक्षिण भारत के केरल में सबसे ज़्यादा ये पॉपुलर है। केरल में नववर्ष के रूप में मना, मनाया जाता है। इसके अलावा तमिलनाडु में भी इसको मनाया जाता है। ठीक है, केरल, तमिलनाडु और माहे में मलयाली नववर्ष के रूप में इसको मनाया जाता है, आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, होली का त्यौहार किस ऋतु में मनाया जाता है? तो साथियों देखिए, होली का त्यौहार जो है ना, ये वसंत ऋतु में मनाया जाता है और ऐसे अगर देखें तो मार्च महीने में मनाया जाता है। एक क्वेश्चन और पूछा जाता है कि बसंत का त्यौहार करता, ठीक है, बसंत, देखिए बसंत ऋतु का स्वागत करता, माफ करना, बसंत ऋतु का स्वागत करता हिंदू त्योहार कौन सा है? तो यहाँ पर आप होली मत करना। देखिए बसंत ऋतु का स्वागत करता हुआ जो हिंदू त्योहार है वो है साथियों वसंत पंचमी, बसंत पंचमी, जिसको हम सरस्वती पूजा के रूप में मनाते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तमिलनाडु के प्रसिद्ध त्योहार को क्या कहा जाता है? तो देखिए तमिलनाडु का जो प्रसिद्ध त्योहार है वो तो साथियों पोंगल है, मैंने आपको बताया अभी। बिहू असम राज्य का त्योहार है, ठीक है। थाई पूसा, देखिए थाई पूसम भी केरल में मनाया जाता है और विशु भी आपका केरल में मनाया जाता है, लेकिन पोंगल तमिलनाडु में मनाया जाता है। चलिए तो आगे देखते हैं, किस भगवान के जन्म जन्म को पूरे भारत में हर साल जन्माष्टमी त्योहार के रूप में मनाया जाता है? सिंपल सा क्वेश्चन है, भगवान श्री कृष्ण के जन्म दिवस पर जन्माष्टमी का त्योहार मनाया जाता है, तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है, पुष्कर ऊँट महोत्सव किस राज्य में मनाया जाता है? तो साथियों देखिए पुष्कर ऊँट महोत्सव जो है ना, ये राजस्थान राज्य में मनाया जाता है, याद रखना, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट आएगा। साथियों इसको पुष्कर मेला के नाम से भी जाना जाता है, ये आपको याद रखना है। देखिए आप लोग सभी साथी वीडियो को जरूर लाइक करते चलना और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। इस क्लास के लास्ट में आपसे एक क्वेश्चन पूछेंगे, उसका आंसर कमेंट बॉक्स में बताना है।
और साथियों इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भारत के त्यौहार का एक और क्लास मिलेगा जिसमें आपको टोटल 65 टू 70 क्वेश्चंस मिलेंगे। उसको अगर देख लेते हैं तो भारत के त्यौहार और मेला ये पूरा टॉपिक आपका कंप्लीट हो जाएगा। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, ईस्टर त्यौहार कौन मनाता है? तो भाई ईस्टर त्यौहार जो है ना ये ईसाई समुदाय के लोग मनाते हैं, क्रिश्चियन लोग। तो करेक्ट आएगा ऑप्शन नंबर सी ईसाई। इनमें से किस तिथि को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो देखिए अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस प्रत्येक वर्ष 21 जून को मनाया जाता है साथियों। तो देखिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी 21 जून को। नेक्स्ट है, कौन सा राज्य मकर संक्रांति पर रंगीन पतंग उत्सव मनाता है? काफी ज्यादा फेमस क्वेश्चन है, बहुत ज्यादा ये पूछा जाता है। तो कौन सा राज्य मकर संक्रांति पर रंगीन पतंग उत्सव को मनाता है? तो देखिए करेक्ट आएगा गुजरात, जहां पर जो है ना ये मकर संक्रांति के अवसर पर गुजरात में ज़्यादातर सबसे ज़्यादा फेमस है ये गुजरात में, जहां पर इस प्रकार के कलर कलर कलरफुल पतंग जो है सभी अपने छतों से मैदान में जाकर उड़ाते हैं और इसको पतंग उत्सव के रूप में मनाते हैं। अगला क्वेश्चन है, किसके जन्मदिन को शिक्षक दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो शिक्षक दिवस प्रत्येक वर्ष 5 सितंबर को मनाया जाता है साथियों, ठीक है। 5 सितंबर 1888 को याद रखिए भारत के महान पुरुष डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी का जन्म होता है, ठीक है। और इन्हीं के उपलक्ष्य में, इन्हीं के जन्मदिन को चिन्हित करने के लिए प्रत्येक वर्ष 5 सितंबर को डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी का जन्म तिथि मनाया जाता है, टीचर्स डे यानी शिक्षक दिवस के रूप में। अगला है, किसके जन्मदिन को बाल दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो देखिए किसके जन्मदिन को बाल दिवस के रूप में मनाया जाता है, बड़ा ही सिंपल क्वेश्चन है, करेक्ट आएगा पंडित जवाहरलाल नेहरू जी का, प्रत्येक वर्ष 14 नवंबर को, याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस त्योहार को आमतौर पर रंगों का त्योहार के रूप में जाना जाता है? तो इनमें से कौन सा त्योहार है जिसको आमतौर पर रंगों का त्योहार के रूप में जाना जाता है? तो याद रखिएगा होली के त्योहार को। करेक्ट आएगा ऑप्शन नंबर सी होली। अगला है, बाबा गुरिया पूजा त्योहार कहाँ मनाया जाता है? तो साथियों देखिए बाबा गुरिया पूजा त्योहार बहुत ज़्यादा फेमस है, बहुत ज़्यादा ही पूछा जाता है। तो याद रखिए बाबा गुरिया पूजा त्योहार ये त्रिपुरा राज्य में मनाया जाता है। राइट आएगा ऑप्शन नंबर ए त्रिपुरा। अगला है, अतापू इन त्योहारों त्योहारों में से किससे संबंधित है? तो साथियों अतापू जो है ना इनमें से कौन सा त्योहार है जिस त्योहार में ये मनाया जाता है या शामिल किया जाता है? तो याद रखना बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, यहाँ आपका करेक्ट आएगा ओनम। साथियों ओनम मैंने आपको बताया भारत के केरल राज्य में मनाया जाता है और ये ओनम में होता यह है कि केरल में नाव दौड़, नाव है ना, नदियों में जो है ना नाव का रेस होता है, बोट रेसिंग ओनम में, याद रखना। और उसी वक्त ये अतापू अतापू भी जो है ओनम में शामिल किया जाता है और इसको मनाया जाता है, तो ओनम करेक्ट आएगा। अगला है, पपेटी किसका त्योहार है? तो ध्यान से देखिए पपेटी जो है ना ये साथियों पारसी समुदाय के लोगों के द्वारा मनाया जाने वाला एक त्योहार है। तो याद रखना पपेटी किसका त्योहार है? तो पारसियों का। करेक्ट आएगा ऑप्शन नंबर सी पारसी।
अगला है वात्सल्य मेला हर वर्ष कहाँ आयोजित किया जाता है? तो साथियों देखिए, वात्सल्य मेला जो है ना, ये हर वर्ष नई दिल्ली में आयोजित किया जाता है। इस क्वेश्चन के लिए आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, नई दिल्ली। एक क्वेश्चन आपसे पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक कंप्लीट वीडियो मिलेगा भारत के प्रमुख त्यौहार और मेले का, उसको जरूर देख लेना। चैनल के अंदर आपको सारा टॉपिक मिल जाएगा साथियों, जिसको पढ़कर आप अपनी एक सीट पक्की कर, पक्की कर सकते हो किसी भी एग्जाम में। देखिए, तो इस क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि हर साल दिसंबर महीने में होने वाला हॉर्नबिल उत्सव या हॉर्नबिल महोत्सव या त्योहार किस भारतीय राज्य का मुख्य उत्सव है? यानी हॉर्नबिल त्योहार जो है ना, ये भारत के किस राज्य में मनाया जाता है? राजस्थान, मणिपुर, मिजोरम या नागालैंड। इस क्वेश्चन का आंसर सभी साथी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएंगे। और इस वीडियो को एक लाइक और अपने पांच दोस्तों के साथ इस क्लास को जरूर से जरूर आप लोग शेयर करना। चैनल के अंदर वो सारा टॉपिक आपको मिल जाएगा, जल्दी से जाकर सभी लोग जो आपको टॉपिक की आवश्यकता है उसको पढ़ लेना, उसके बाद पेपर में जाना। मिलते हैं साथियों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।